हेलो आईटीआई के छात्रों, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। संडे है और आज मैं आपके लिए बहुत अच्छी खबर लेकर आया हूं उन छात्रों के लिए जो कि tg2 की भर्ती का इंतज़ार कर रहे हैं। साथियों, आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को फुल वॉच करना, चैनल पर अगर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों, यहाँ पर टेलीग्राम का लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन में। जो भी साथी आईटीआई से यहाँ पर नए छात्र जो प्रिपरेशन करना चाहते हैं वो इस टेलीग्राम लिंक से जरूर जुड़ जाना। बाकी जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है वो बिल्कुल भी हताश और निराश ना हो। अब आपको यहाँ पर साल दो साल इंतज़ार भी करना नहीं पड़ेगा और भर्ती यहाँ पर हज़ारों की संख्या में दोस्तों आ रही है। मैं आपको बिल्कुल प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूँ इस वीडियो में। देखो दोस्तों, यहाँ पर 891 परीक्षा अभी अभी जस्ट हुई है और परीक्षा होने के बाद यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गया, रिजल्ट भी आ गया। अब दोस्तों यहाँ पर ट्रेनिंग शुरू होगी। ट्रेनिंग के बाद यहाँ पर आ, वहाँ पर उनकी पोजीशन होगी, कहाँ कहाँ पर उनकी पोस्टिंग होनी है। और पोस्टिंग में दोस्तों यहाँ पर ट्रेनिंग होगी। कट ऑफ वट ऑफ भी आप लोगों ने देख लिया होगा, अगर नहीं देखा होगा तो मैं इस पर एक कंप्लीट वीडियो में बता दूंगा कि कट ऑफ क्या जाने वाला है, कि सॉरी क्या गया और आपके इस अपकमिंग भर्ती में कट ऑफ क्या रहने वाला है। ठीक है, तो इसी मुद्दे पर हम बात करेंगे। और वैकेंसी दोस्तों कितनी आ रही है, कब तक आएगी tg2 की, और ये सभी मुद्दों पर बात करेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को शेयर कर देना सभी लोगों के पास, अपने छात्र जितने भी आपके फ्रेंड होंगे, फ्रेंड सर्कल होगा, और सब्सक्राइब जरूर कर लेना। ठीक है, ताकि आप तक हमारी बातें पहुंचती रहेंगी और आपको हम हर संभव मदद करेंगे। बहुत सारे छात्रों का मोरल डाउन हुआ है, बहुत दिनों से वैकेंसी नहीं आ रही थी, जिसकी वजह से यहाँ पर लोग छात्र काफ़ी हताश हो गए थे, निराश हो गए थे। लेकिन दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल भी ऐसी कोई बात नहीं है। इस वीडियो में हम आपको बिल्कुल क्लियर करेंगे कि हाँ वैकेंसी आएगी या फिर नहीं आएगी। दोस्तों यहाँ पर जो टॉप कमेंट्स होगा हम आपके कमेंट्स पढ़ेंगे, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है सब लोग अच्छे कमेंट्स करें। और कमेंट्स करके दोस्तों आप लोग बताएं कि आ, आप लोग क्या tg2 की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, और कहाँ से हैं, और आप लोगों ने टेली, टेलीग्राम ज्वाइन किया है फिर नहीं किया। चलिए हम दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो में। दोस्तों देखिए, वैकेंसी एक पेपर के कटिंग्स है। हालांकि मैं बहुत पहले से ही कहता रहा हूँ कि ये चुनाव है भाई, चुनाव में आपको देखने को मिलेगा। लोकसभा चुनाव से पहले विज्ञापन निकालकर आवेदन लेने की तैयारी। आप पढ़े होंगे, सबसे पहले देख लीजिए ऊपर दोस्तों लिखा है कि लोकसभा चुनाव से पहले विज्ञापन निकालकर आवेदन लेने की तैयारी। यूपी सरकार छः महीने में 15,000 को देगी नौकरी। अब दोस्तों 15,000 में हमारा पावर कॉरपोरेशन जो है, Uttar Pradesh power corporation limited में कितनी पोजीशंस है ये भी बताएंगे आपको। 7,000 से नए पदों का आवेदन लिए जाएंगे। किसमें देखो जो 15,000 है इसमें यूपी ट्रिपल एस सी भी शामिल है, सिर्फ अपना पावर कॉरपोरेशन ही नहीं। अगर इसमें दोस्तों बात करते हैं यूपी की भर्तियों की स्थिति, ठीक है, लगभग दस हज़ार पदों के लिए भर्ती परीक्षा होगी और यूपीओ के लिए, यूपी के लिए अप्रैल में, अप्रैल सत्रह, इसके बाद दोस्तों यहाँ पर दो हज़ार तेईस से दो हज़ार बाईस। दोस्तों हम बात करते हैं, यहाँ पे देखेंगे नीचे थोड़ा सा आएंगे, यहाँ पर लिखा हुआ है, आप देखेंगे अगर पढ़ पा रहे होंगे, अधीनस्थ सेवा चयन आयोग अधिक पाँच हज़ार चार सौ सैंतालीस पदों पर भर्तियों के लिए आवेदन लेगा। यूपी लोक सेवा आयोग पाँच सौ अंठानवे व विद्युत सेवा आयोग उत्तर प्रदेश पावर कॉरपोरेशन ग्यारह सौ छत्तीस पदों पर भर्तियां करेगा। आप देख रहे होंगे, पढ़ पा रहे होंगे, सबसे नीचे क्या लिखा है, ग्यारह सौ छत्तीस पदों पर भर्तियां करेगा, ठीक है, ये लिखा हुआ। तो देखिए यहाँ पर उत्तर प्रदेश में पचास लाख आवेदन किसके हुआ है, यूपी पुलिस पे हुआ है। ये पचास लाख आवेदन यूपी पुलिस की बात कर रहा है, ठीक है, और इसकी बात कर रहा है। अब आप लोग इस डेट में मत जाना, डेट यहाँ मेंशन है, ये उसकी बात कर रहा है जो पिछले भर्तियों की स्थिति है उसकी बात कर रहा है, ठीक है। इस डेट को मत जाना, ये डेट पिछले पिछले डेट का है। इस डेट से ये डिसाइड कर रहा है कि कितनी भर्तियां हुई हैं टोटल। तो तीन लाख बासठ हज़ार आठ सौ पचास भर्तियां हुई हैं। ये देखो यहाँ पर भर्तियों की कंडीशन दिखा रहा है, इसमें बहुत सारी चीज़ें शामिल हैं, मेडिकल है, एजुकेशन, टीचर वैकेंसीज हैं, सब कुछ मिला जुला करके। तो लगभग यहाँ पर ग्यारह सौ छत्तीस यहाँ पर टेक्नीशियन के पद आने वाले हैं। तो आप लोग बिल्कुल दोस्तों यहाँ पर तैयार हो जाइए, अभी से ही कमर कस लीजिए। और जितने भी यहाँ पर स्टडी मटेरियल हैं आप लोग अच्छे से अपने तैयारी शुरू कर दीजिए, बुक्स वगैरह पढ़ा शुरू पढ़ पढ़ते रहिए, और ताकि आप लोग को सही टाइम पे आपको सही चुनौती, क्यों दोस्तों होता क्या है ना, सही वक्त पर सही डिसीजन नहीं होता है, जिससे कि बहुत कष्ट होता है। तो पहले बता दे रहा हूँ आपको कि ये भर्ती चली, मतलब ये भर्ती क्लियर हो चुकी है आठ सौ इक्यानवे, नई भर्ती का आगाज़ होने वाला है। और सही टाइम पे आप लोग सही पंच मारिए ताकि आपका जो है सिलेक्शन आने वाली भर्तियों में हो जाए। जिनका नहीं हुआ है बिल्कुल भी ना घबराएं, आप लोग को तो और भी अच्छा है क्योंकि आपकी तैयारी अच्छी है। आप लोग को और तैयारी करेंगे जिससे कि आप और आगे निकल सकोगे। जो भी तैयार नहीं है उनके लिए थोड़ी सी चैलेंजिंग काम है, तो जो तैयारी कर चुके हैं उनके लिए यहाँ पर सोने पर सुहागा होगा, क्योंकि आप अगर आपके मार्क्स थोड़े बहुत कम आए हैं, अगर पढ़ेंगे तो थोड़े और बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ डिपेंड करता है आपकी प्लानिंग पे और तैयारी पे। दोस्तों यहाँ पर जो मैंने दिखाया आपको फिर से मैं दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पर देखेंगे साफ साफ लिखा है, लिखा है ग्यारह सौ छत्तीस पदों पर, ठीक है, ग्यारह सौ छत्तीस पदों पर भर्तियाँ करेगा। कौन करेगा? विद्युत सेवा आयोग, उत्तर प्रदेश पावर कॉरपोरेशन, ठीक है। ये आप लोग देख लेना, साफ साफ लिखा हुआ है। और ये कटिंग है दोस्तों किसका, ये कटिंग है अमर उजाला का लग रहा है, ठीक है, अमर उजाला का कटिंग है और अमर उजाला में निकला हुआ है। शैलेंद्र श्रीवास्तव ने इसको रिपोर्टिंग किया है, लखनऊ उत्तर प्रदेश सरकार। देखिए राज्य सरकार छः माह से छः माह के अंदर प्रदेश के पंद्रह हज़ार पाँच सौ छियासी युवाओं को नौकरी देने जा रही है। इसमें नए सात हज़ार एक सौ बहत्तर पदों के लिए आवेदन लिए जाएंगे और दस हज़ार एक सौ उनतालीस पदों के लिए परीक्षा कराते हुए भर्ती प्रक्रिया होगी। इस संबंध में विभिन्न आयोग ने शासन को सूचक दे दी है। सबसे अधिक सैंतालीस सौ राजस्व लेखपाल के पदों पर भर्ती होगी, मतलब कि लेखपाल की भी वैकेंसी आ सकती है। देखिए, सिर्फ मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर पावर कॉरपोरेशन की नहीं, लेखपाल की भी भर्ती आएगी। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग इसके लिए जल्द विज्ञापन निकालते हुए ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया शुरू करने वाला है। आयोग इसके पहले आठ हज़ार पचासी राजस्व लेखपाल के पदों पर भर्ती प्रक्रिया कर चुका है। देखो आठ हज़ार प्रकार को जो जितने भी यहाँ बोलेंगे ना कि पुराना पेपर है, देखो यहाँ पे लिखा है कि आठ हज़ार पचासी राजस्व लेखपाल के पदों पर भर्ती प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। ये पुरानी बात है, ये नया अखबार का कटिंग है, आजकल का है। इसके साथ ही अवर अभियंता, कनिष्ठ सहायक और तकनीकी संवर्ग के पदों के लिए आवेदन होगा। देखो देखो मैंने बोल दिया था, तकनीकी संवर्ग के पदों के लिए आवेदन होगा। आयोग सूत्रों के मुताबिक लोकसभा चुनाव की अधिसूचना जारी होने से पहले विज्ञापन निकालते हुए आवेदन लेने का प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। राज्य सरकार ने छः माह यानी जून 2024, देखो डेट दिया गया है, अब तो समझ जाना। देखो यहाँ पर छः माह यानी जून 2024 तक विभिन्न विभिन्न विभागों द्वारा विभिन्न पदों के आधार पर भर्ती प्रक्रिया शुरू करने का निर्देश दिया था और ये प्रक्रिया चालू रहेगी। तो अब दोस्तों यहाँ पर अब कुछ क्लियर करने की ज़रूरत नहीं है, इतना हिंट मिल गया है। अब इस हिंट को समझो और अपनी जो है तैयारी आप लोग शुरू कर दो। जिसको समझ में नहीं आ रहा है वो जाओ भैया आप कहीं और समझो, अपना क्लियर करो। जिसको समझ में आ गया है टेलीग्राम का लिंक ज्वाइन करो और ज्वाइन करके आप बताओ, मैं आपको बिल्कुल कंप्लीट ए टू जेड आपको इसमें बताने वाला हूँ आगे वीडियो में।